Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं Preeti Mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। सो, क्या होने वाली है आज की क्लास, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। आज पढ़ने वाले हैं अंग्रेजी बोलने में उपयोगी महत्वपूर्ण शब्द। जी हाँ, अंग्रेजी बोलने में ये जो शब्द हैं वो आपके लिए महत्वपूर्ण तो हैं ही, क्योंकि महत्वपूर्ण ये शब्द हैं और आपको उपयोगी होने वाले हैं। जी हाँ, बताऊंगी शब्द, उनका मतलब, उनका उच्चारण, साथ ही साथ उनका इस्तेमाल, क्योंकि बिना इस्तेमाल बताएं आप इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास, इसके जैसे ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। सबसे पहला शब्द है यू, वाई ओ यू, पढ़ते हैं इसको यू, मतलब होता है तुम या आप। मतलब क्या होता है? तुम या आप। तो देखिए समझने वाली बात है, हिंदी में हमारे पास दो शब्द अवेलेबल हैं। बड़ों से या अजनबी से बात कर रहे हैं तो आपका इस्तेमाल करते हैं, छोटों से या दोस्तों से बात कर रहे हैं तो तुम का इस्तेमाल करते हैं, है ना। लेकिन अंग्रेजी में संबोधित करने के लिए सिर्फ एक ही शब्द अवेलेबल है, दैट इज यू. तो आप चाहे बड़े से बात करें, अजनबी से बात करें, छोटे से बात करें या दोस्त से बात करें, आपको इस्तेमाल करना होगा यू। तो चलिए इस्तेमाल देखते हैं। वेयर आर यू फ्रॉम, आप कहाँ के निवासी हैं, या आप कह सकते हैं तुम कहाँ के निवासी हो। वेयर आर यू फ्रॉम, आप कहाँ के निवासी हैं या तुम कहाँ के निवासी हो। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है अगेन से यू। भाई अगेन से क्यों है यू? क्योंकि यू एक ऐसा शब्द है जिसका इस्तेमाल आप, आप लोग, तुम सब या आप सबके जगह पे भी कर सकते हैं। तुम सब, आप सब, आप लोग के जगह पे भी यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे? चलिए इस्तेमाल करके देखेंगे। यू गाइस कैन गो, आप लोग जा सकते हैं। यू गाइस कैन गो, आप लोग जा सकते हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है योर, यानी कि आपका या तुम्हारा, आपका या तुम्हारा। इस्तेमाल देखिए। दिस इज योर कार, यह कार आपकी है। दिस इज योर कार, यह कार आपकी है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है yours, Y O U R S, yours यानी कि तुम्हारा, तुम्हारी या आपका या आपकी। एग्जाम्पल देखिए, दिस कार इज योर्स, यह कार आपकी है। भाई तो फर्क क्या हो गया दिस इज योर कार और दिस कार इज योर्स में? तो समझने वाली बात है। देखिए जब हम लोग बोलते हैं दिस इज योर कार, तो कार यहाँ पे ऑब्जेक्ट जैसा बिहेव कर रहा है। क्लियर? कैसे बिहेव कर रहा है? ऑब्जेक्ट जैसा बिहेव कर रहा है।
लेकिन जब हम this car is yours बोलते हैं तो यहाँ पे और योर्स जो है वो ऑब्जेक्ट जैसा बिहेव करता है। और एक और इंपॉर्टेंट बात ये कि जब आप एस लगा देते हैं, यानी कि योर्स जब आप बोलते हैं, तो ये ऐसे शब्द हैं जो पॉजिटिवनेस दिखाते हैं, यानी कि मालिकाना हक दिखाते हैं। क्लियर है? तो चलिए बढ़ते हैं आगे। Yourself यानी कि तुम खुद या आप खुद, तुम खुद या आप खुद। चलिए इस्तेमाल देखिए। You do it yourself, आप इसे खुद करें या तुम इसे खुद करो। You do it yourself. He, he का मतलब क्या होता है? ही का मतलब होता है वह, लेकिन इस्तेमाल होता है मेल मेंबर्स के लिए। तो जब मैं मेल मेंबर बोलूं या मेल बोलूं तो समझने वाली बात है, आप तुरंत आपके दिमाग में ये आ, बात आ जानी चाहिए कि मेल मेंबर मतलब होता है पुरुष, लड़का, आदमी। तो ही का इस्तेमाल किसके लिए होगा? मेल मेंबर के लिए होगा, पुरुष के लिए होगा, लड़के के लिए होगा, आदमी के लिए होगा। क्लियर? मेल मेंबर्स के लिए ही का इस्तेमाल होगा। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। He is a good boy, वह अच्छा लड़का है। देखिए हमने यहाँ पे ही इस्तेमाल किया है, साथ में बॉय इस्तेमाल किया है, मतलब वह लड़का, यानी कि he is a good boy, वह अच्छा लड़का है। ही इस्तेमाल करेंगे तो सीधी सी बात है बॉय का ही इस्तेमाल करेंगे। He is a good boy. बढ़ते हैं आगे। His, H I S, his मतलब उसका या उसकी, एच आई एस हिज मतलब हो गया उसका या उसकी, लेकिन इस्तेमाल होगा मेल मेंबर्स के लिए। एग्जाम्पल देख लीजिए। That is his car, यह उसकी कार है या वह उसकी कार है। That is his car, वह उसकी कार है। That is his car, वह उसकी कार है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Him, H I am, him, उसे या उनको, मतलब क्या हो जाता है? उसे या उनको। चलिए इस्तेमाल देखिए। लेट हिम कम, उसे आने दो। लेट हिम कम, उसे आने दो। तो जैसे ही आप बोलेंगे लेट हिम कम, तो ये अंडरस्टूड है कि आप किसी मेल मेंबर की बात कर रहे हैं। लेट हिम कम, क्लियर है? अगला है हिम सेल्फ, यानी कि वह खुद। अब हिम का इस्तेमाल अगर मेल मेंबर के लिए होता है तो हिमसेल्फ का इस्तेमाल भी किसके लिए होगा? मेल मेंबर के लिए ही होगा। तो हिमसेल्फ यानी कि वह खुद इस्तेमाल होगा मेल मेंबर्स के लिए। चलिए इस्तेमाल देखिए। He did it himself, यह उसने या उन्होंने खुद किया। He did it himself, यह उन्होंने खुद किया या यह उसने खुद किया। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। शी, एस एच ई, पढ़ते हैं इसको शी।
मतलब होता है वह और इस्तेमाल होता है फीमेल के साथ। तो जैसे ही मैं बोलूं फीमेल के साथ तो झट से आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि फीमेल यानी कि महिला, लड़की, औरत। फीमेल यानी कि महिला, लड़की, औरत, यानी कि शी का इस्तेमाल किसके लिए होगा? फीमेल के लिए होगा। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। She is a good girl, वह अच्छी लड़की है। देखिए शी इस्तेमाल किया और गर्ल का इस्तेमाल किया। She is a good girl, वह अच्छी लड़की है। She is a good girl. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। हर यानी कि उसका, उसकी या उससे, उसका, उसकी या उससे इस्तेमाल होगा फीमेल के लिए। जी हाँ, ये भी इस्तेमाल किसके लिए होगा? फीमेल को संबोधित करने के लिए। टॉक टू हर, उससे बात करो। तो जैसे ही आप बोलेंगे टॉक टू हर, मतलब है कि किसी महिला की बात कर रहे हैं, किसी फीमेल की बात कर रहे हैं, उससे बात करो, टॉक टू हर। बढ़ते हैं आगे। हर का इस्तेमाल उसे या उसको के लिए भी किया जाता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ महिला को संबोधित करने के लिए। क्लियर? चलिए इस्तेमाल देखते हैं। लेट हर कम, उसे आने दो। तो जैसे ही आप बोलेंगे लेट हर कम, तो हर जैसे ही इस्तेमाल किया, ये अंडरस्टूड है आप महिला की बात कर रहे हैं, उसे आने दो, लेट हर कम। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Hers, H E R S, hers मतलब उसका या उसकी, इस्तेमाल भी होगा फीमेल के लिए। किसके लिए इस्तेमाल होगा? फीमेल के लिए इस्तेमाल होगा। लेकिन, लेकिन हर्स यानी कि एस लगा हुआ है, मतलब क्या है कि ये कैसे काम करेगा? दिस इज हर्स, यहाँ पे ये कैसे काम कर रहा है? हर्स ऑब्जेक्ट के जैसा, और क्या दिखा रहा है? मालिकाना हक, पॉजेसिवनेस दिखा रहा है। यह उसका है, दिस इज हर्स, किसी के लिए बिलोंगिंग दिखा रहा है, किसी के स्वामित्व की ये झलकी दे रहा है आपको, है ना। दिस इज हर्स, यह उसका है, दिस इज हर्स। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। हर सेल्फ, अगला शब्द है हर सेल्फ, यानी कि वह खुद। हर सेल्फ है, हर का इस्तेमाल अगर महिला के लिए होगा तो हर सेल्फ का इस्तेमाल किसके लिए होगा? महिला के लिए ही ना होगा। तो मतलब क्या हो जाता है? वह खुद। इस्तेमाल देखिए, she did it herself, यह उसने खुद किया। She did it herself, यह उसने खुद किया। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। आई मतलब मैं, ये तो बड़ा आसान है। आई मतलब मैं, इस्तेमाल देखिए, I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूं। आई यानी कि मैं, I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूं। I am going to school. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। मी, एम ई पढ़ते हैं इसको, मी मतलब होता है मुझे या मुझको।
एम ई मी, मुझे या मुझको। इस्तेमाल देखिए, गिव मी that pen, मुझे वह कलम दे दो या मुझको वह कलम दे दो, दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं। गिव मी that pen, मुझे वह कलम दे दो या मुझको वह कलम दे दो। Give me that pen. Clear है? माई यानी कि मेरा या मेरी, माई मेरा या मेरी। इस्तेमाल देखिए, दिस इज माई बुक, यह मेरी किताब है। दिस इज माई बुक, यह मेरी किताब है। दिस इज माई बुक. आगे बढ़ते हैं, माइन मेरा या मेरी, एम आई एन ई पढ़ते हैं इसको माइन, मतलब होता है मेरा या मेरी। लेकिन फर्क क्या है? फर्क है कि ये आपको मालिकाना हक जो है वो फोर्सफुली आप किसी चीज के ऊपर दिखाते हैं। कैसे? इस्तेमाल देखिए, दिस फोन इज माइन, यह फोन मेरा है। दिस फोन इज माइन मतलब वो तो पर्सनल चीज है आपकी, है ना, फोन पर्सनल चीज है आपकी, तो आप क्या मालिकाना हक जता रहे हैं कि दिस इज माइन, यह फोन मेरा है। दिस फोन इज माइन, यह फोन मेरा है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है माई सेल्फ यानी कि मैं खुद। माई सेल्फ यानी कि मैं खुद। इस्तेमाल देखिए, I cook for myself, मैं अपने लिए खाना खुद बनाती हूँ। I cook for myself, मैं अपने लिए खाना खुद बनाती हूँ। I cook for myself. It, I T it मतलब होता है यह, मतलब क्या होता है यह। इस्तेमाल देखिए, इट इज गुड, यह अच्छा है। इट इज गुड, यह अच्छा है। इट इज गुड. आगे बढ़ते हैं, it's, I T S, it's, लेकिन समझिए यहाँ पे अपॉस्ट्रोफी एस नहीं लगा हुआ है, नॉर्मल सा एस लगा हुआ है। अब जिनको नहीं पता बता दूं, अपॉस्ट्रोफी एस का मतलब क्या होता है? देखा है लिखा हुआ, ऊपर में कॉमा लगा के एस लिखा हुआ रहता है, देखा है ना, ऊपर में कई बार कहीं जगह किसी किसी जगह पे कॉमा लगा के टी लिखा रहता है, कॉमा लगा के एस लिखा रहता है, तो उस ऊपर वाले कॉमा को बोलते हैं अपॉस्ट्रोफी। किसको बोलते हैं? कॉमा जो हम लोग ऊपर लगाते हैं उसको बोलते हैं अपॉस्ट्रोफी आसान भाषा में। तो यहाँ पे अपॉस्ट्रोफी नहीं लगा हुआ है, मतलब क्या हुआ कि इट्स, इट्स का मतलब होता है इसका, आई टी एस, इट्स पढ़ते हैं इसको, मतलब होता है इसका। इस्तेमाल देखिए, its taste is spicy. Spicy का मतलब क्या होता है? मसालेदार। इसका स्वाद मसालेदार है। मान के चलिए आप कुछ खा रहे हैं तो क्या बोलेंगे, अरे ये तो मसालेदार है, यानी कि इसका स्वाद मसालेदार है। इट्स टेस्ट इज स्पाइसी मतलब ये किसी चीज के बारे में आप बता रहे हैं, तब आप आई टी एस बिना अपॉस्ट्रोफी के एस वाले इट्स का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है?
बढ़ते हैं आगे। अब दिख रहा है I T apostrophe S, यानी कि ऊपर में लगा हुआ है क्या? कॉमा। इसको कहते हैं अपॉस्ट्रोफी। आसान भाषा में अगर कहें तो ऊपर लगा हुआ कॉमा। It's I T के बाद ऊपर में कॉमा लगा हुआ है जिसको अपॉस्ट्रोफी कहते हैं, और उसके बाद लगा है एस, यानी कि इट्स। मतलब क्या होता है? पढ़ते इसको भी इट्स ही है, लेकिन मतलब क्या होता है? मतलब होता है यह है। मतलब क्या होता है? ये प्रेजेंट सिनेरियो को दिखाता है, यह है। कैसे इस्तेमाल देखिए, समझ में आएगा। इट इज रेनिंग, इसका ही इसी को तोड़ के आप लिख सकते हैं it is, I T apostrophe S, मतलब क्या है? इट इज. समझ में आ रहा है? It's raining, it is raining, दोनों सही है, यानी कि बारिश हो रही है। मतलब आप प्रेजेंट सिनेरियो दिखा रहे हैं, क्या बता रहे हैं कि भाई बारिश हो रही है, यह है, अभी ये हो रहा है ना, बारिश हो रही है, इट इज रेनिंग या इट्स रेनिंग, आपकी मर्जी है, दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। इट सेल्फ यानी कि खुद, इट सेल्फ यानी कि खुद। इस्तेमाल देखिए, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, इतिहास खुद को दोहराता है। हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, इतिहास खुद को दोहराता है। हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, रिपीट मतलब दोहराना। चलिए बढ़ते हैं आगे। हु, डब्ल्यू एच ओ, पढ़ते हैं इसको हु, मतलब होता है कौन या जो, मतलब क्या होता है? कौन या जो। इस्तेमाल देखिए, हु आर यू, तुम कौन हो या आप कौन हैं, तुम कौन हो, who are you. Whom, W H O M, whom मतलब किसको या किससे, किसको या किससे, हुम। इस्तेमाल देखिए, whom are you talking to, तुम किससे बात कर रहे हो। Whom are you talking to, तुम किससे बात कर रहे हो। Whom are you talking to. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Whose, W H O S E, whose मतलब होता है किसका या किसकी, मतलब क्या होता है हुज, किसका या किसकी। इस्तेमाल देखिए, हुज इज दिस पेन, यह कलम किसका है या यह कलम किसकी है। हुज इज दिस पेन, यह कलम किसका है या यह कलम किसकी है। Whose is this pen. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Which, W H I C H, which मतलब कौन से या कौन सा, विच कौन से या कौन सा। इस्तेमाल देखिए, which is your bag, आपका बैग कौन सा है। Which is your bag, आपका बैग कौन सा है। Which is your bag.
Which ever यानी कि कोई सा भी, which ever मतलब कोई सा भी। इस्तेमाल देखिए, you can buy whichever you want, आप कोई सा भी खरीद सकते हैं। You can buy whichever you want, आप कोई सा भी खरीद सकते हैं। You can buy whichever you want. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। व्हाट यानी कि क्या, व्हाट का मतलब क्या। इस्तेमाल देखिए, what is your name, तुम्हारा नाम क्या है या आपका नाम क्या है। What is your name. चलिए बढ़ते हैं आगे। What ever कैसे इस्तेमाल होगा? जो कुछ भी, जो कुछ भी जहां पे भी बोलना हो वहां पे इस्तेमाल कर सकते हैं what ever. क्या पढ़ते हैं? देखिए उच्चारण लिखा हुआ है what ever. इस्तेमाल देखिए, do whatever you want to do, आप जो भी करना चाहते हैं करिए। Do whatever you want to do, आप जो भी करना चाहते हो करिए। Do whatever you want to do. Where यानी कि कहाँ या जहां, वेयर यानी कि कहाँ या जहां। इस्तेमाल देखिए, वेयर आर you going, तुम कहाँ जा रहे हो या आप कहाँ जा रहे हैं। वेयर आर you going, तुम कहाँ जा रहे हो या आप कहाँ जा रहे हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। वेयर एवर, वेयर एवर मतलब होता है जहां कहीं भी। वेयर एवर यानी कि जहां कहीं भी। इस्तेमाल देखिए, go wherever you want, तुम जहां चाहो जाओ। Go wherever you want, तुम जहां चाहो जाओ। Go wherever you want. इस्तेमाल आगे बढ़ते हैं, देखते हैं किसका है। When, W H E N, when पढ़ते हैं इसको। व्हेन मतलब होता है कब, मतलब क्या होता है? कब। इस्तेमाल देखिए, when will you come, तुम कब आओगे। When will you come, तुम कब आओगे। When will you come. आगे बढ़ते हैं, व्हेन का मतलब जब भी होता है। व्हेन का मतलब क्या होता है? जब भी होता है, मतलब जब कब दोनों ही होता है व्हेन का मतलब। इस्तेमाल देखते हैं इसका। When he will come please inform me, जब वह आ जाएगा कृपया मुझे सूचित करें। When he will come please inform me, जब वह आ जाएगा कृपया मुझे सूचित करें। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। When ever, अगला शब्द क्या है?
When ever यानी कि जब कभी भी, when ever यानी कि जब कभी भी। चलिए देखते हैं इस्तेमाल इसका। You can come whenever you want, आप जब भी, जब कभी भी चाहें आ सकते हैं। You can come whenever you want, आप जब कभी भी चाहें आ सकते हैं। You can come whenever you want. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। वाई यानी कि क्यों, वाई मतलब क्यों। इस्तेमाल देखिए, why are you late, तुम्हें देरी क्यों हुई। Why are you late, तुम्हें देरी क्यों हुई। Why are you late. How मतलब कैसे, एच ओ डब्ल्यू हाउ मतलब कैसे। इस्तेमाल देखिए, how are you, तुम कैसे हो। How are you, तुम कैसे हो, या आप कैसे हैं। How are you, तुम कैसे हो या आप कैसे हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। आवर यानी कि हमारा, आवर मतलब हमारा। इस्तेमाल देखिए, this is our house, यह हमारा घर है। This is our house, यह हमारा घर है। आगे बढ़ते हैं, आवर्स यानी कि हमारा, मतलब सेम रहा, आवर्स यानी कि हमारा। इस्तेमाल देखिए, this house is ours, यह घर हमारा है। This house is ours, यह घर हमारा है। अगेन से यहाँ पे आवर्स जो है वो कैसे बिहेव कर रहा है, ऑब्जेक्ट के जैसा। और यहाँ पे क्या दिखा रहा है, पॉजिटिवनेस यानी कि मालिकाना हक दिखा रहा है। This house is ours. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Ourselves यानी कि हम खुद, ourselves यानी कि हम खुद। इस्तेमाल देखिए, we do our work ourself, हम अपना काम खुद करते हैं। We do our work ourselves, हम अपना काम खुद करते हैं। We do our work ourselves. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अस यानी कि हमें या हमको, अस का मतलब हमें या हमको। इस्तेमाल देखिए, let us गो, हमें जाने दो। Let us गो, हमें जाने दो। Let us go. Clear? बढ़े आगे। वी, डब्ल्यू ई पढ़ते हैं इसको वी मतलब होता है हम या हम लोग, मतलब जब ग्रुप की बात करें हम या हम लोग। इस्तेमाल देखिए, बेहतर समझ आएगा। वी आर प्लेइंग क्रिकेट, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं। वी आर प्लेइंग क्रिकेट, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं। We are playing cricket. Clear है? बढ़ते हैं आगे। दिस यानी कि यह, टी एच आई एस मतलब होता है यह, पढ़ते हैं इसको दिस। इस्तेमाल देखिए, दिस इज अ पेन, यह एक कलम है।
This is a pen, यह एक कलम है। This is a pen. बढ़ते हैं आगे। दैट, दैट का दो मतलब होता है। पहला मतलब वह, पहला मतलब क्या होता है? वह। इस्तेमाल देखिए, दैट इज माय बैग, वह मेरा बैग है। दैट इज माय बैग, वह मेरा बैग है। चलिए दूसरा इस्तेमाल देखते हैं दैट का। मतलब होता है कि। क्या मतलब होता है? कि। थोड़ा जोर पड़ता है गले पे, कि। इस्तेमाल देखिए, मैं ये कहना चाहता हूं कि, I want to say that, मैं यह कहना चाहता हूं कि, I want to say that. इस तरीके से भी दैट का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। दे मतलब वे, दे का मतलब क्या होता है? वे। इस्तेमाल देखिए, they like to eat rajma, उन वे राजमा खाना पसंद करते हैं। दे मतलब वे, they like to eat rajma, वे राजमा खाना पसंद करते हैं। They like to eat rajma. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। दीज यानी कि इन या ये, मतलब दीज इन या ये, पढ़ते क्या है इसको? दीज। इस्तेमाल देखिए, पैक दीज लगेज, इन सामानों को पैक करें। पैक दीज लगेज, इन सामानों को पैक करें। पैक दीज लगेज. बढ़ते हैं आगे। दोज यानी कि उन या वे, दोज मतलब उन या वे। इस्तेमाल देखिए, दोज आर माय बुक्स, वो मेरी पुस्तकें हैं। दोज आर माय बुक्स, वो मेरी पुस्तकें हैं। Those are my books. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। देम यानी कि उन्हें, देम का मतलब उन्हें। इस्तेमाल देखिए, टेल देम, उन्हें बताओ। टेल देम, उन्हें बताओ। बढ़ते हैं आगे। देमसेल्व्स यानी कि वे खुद, देमसेल्व्स यानी कि वे खुद। इस्तेमाल देखिए, they clean their house themselves, वे अपना घर खुद ही साफ करते हैं। They clean their house themselves, वे अपना घर खुद ही साफ करते हैं। There, T H E R E वाला देयर, ई आर ई वाला देयर, देयर दो तरह का होता है, यानी कि मतलब अलग अलग होते हैं, स्पेलिंग अलग अलग होते हैं, लेकिन उच्चारण सेम होता है। देयर यानी कि ई आर ई, तो आप कैसे इसको याद रखेंगे? आप याद रखेंगे ई आर ई वाला there, T H E R E वाला देयर मतलब होता है वहां, मतलब क्या होता है? वहां। इस्तेमाल देखिए, गो देयर, वहां जाओ। गो देयर यानी कि वहां जाओ, T H E R E वाला देयर, गो देयर वहां जाओ।
अगला देयर देखते हैं T H E I R वाला देयर. ई आर ई वाला देयर पढ़ लिया ई I R वाला देयर पढ़िए। मतलब क्या होता है? मतलब होता है उनका, पढ़ते इसको भी देयर ही है ई I R वाला देयर. मतलब क्या होता है? मतलब होता है उनका। इस्तेमाल देखिए। Their family is moving to Delhi उनका परिवार दिल्ली जा रहा है। Their family is moving to Delhi उनका परिवार दिल्ली जा रहा है। Their family is moving to Delhi clear है? सो यस गाइज ये थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबके लिए खुशखबरी है, जी हाँ, बुक्स वाली अनाउंसमेंट तो है ही, उसके अलावा एक और अनाउंसमेंट है, that is कि बहुत जल्दी शुरू करने वाली हूँ एक मिनी spoken english की कोर्स। जी हाँ, बिल्कुल फ्री होने वाली है। पंद्रह दिनों की कोर्स होगी, बहुत शॉर्ट टर्म की कोर्स होगी। तो आप में से जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं कमेंट करके मुझे बताइए। जो लोग भी कमेंट करेंगे और पहले दिन क्लास अटेंड करेंगे सबकी अटेंडेंस बनने वाली है। पंद्रह दिनों तक आप सबको बने रहना पड़ेगा। छोटी सी कोर्स है, ज़्यादा लंबी नहीं होगी, ज़्यादा वृहद नहीं होगी और यकीन मानिए कोर्स आपकी ज़िंदगी बदल देगी। तो डेफिनेटली फ्री वाली फ्री में होने वाली है, टेंशन तो कुछ है नहीं भाई, एक सही टाइम दे दूंगी, आ जाना, पढ़ लेना, है ना, पढ़ाई कर लीजिएगा, आ जाइएगा। अटेंडेंस बनाने वाली हूँ, आप चाहें तो इस कोर्स के लिए आप व्हाट्सएप पर भी बता सकते हैं, तो व्हाट्सएप पर अटेंडेंस बनेगी। जो लोग कमेंट करेंगे उनकी कमेंट में बनेगी भाई मैं अटेंडेंस बनाने वाली हूँ, और जो लोग व्हाट्सएप पे आएंगे उनकी व्हाट्सएप पर अटेंडेंस बनाने वाली हूँ। तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, तो डेफिनेटली जल्दी ही आपको डेट और समय बताऊंगी। अगली क्लास जो भी होगी उसमें देखती हूँ, बता दूंगी, ठीक है। इसके साथ ही आप सबके लिए एक और गुड न्यूज़ है, that is कि आप सब जैसा कहते हैं कि मैम जो भी पढ़ाते हो उसकी बुक्स चाहिए, तो लीजिए भाई तीन तीन किताबें एक साथ लॉन्च करने जा रही हूँ। एक होने वाली है हेल्पिंग वर्ब्स के ऊपर, यानी कि जितनी भी हेल्पिंग वर्ब्स के कॉन्सेप्ट्स मैं पढ़ाती हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अंग्रेजी बोलने में, उनके ऊपर एक बुक होने वाली है। एक होने वाली है डीएलएस यानी डेली लाइफ सेंटेंसेस के ऊपर, आपकी प्रैक्टिस शीट्स के साथ होंगी उसमें, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट किताब होने वाली है। एक होने वाली है डीएलडब्ल्यू यानी कि डेली डेली लाइफ वर्ड्स होने वाली है इसमें, डेली लर्निंग या डेली लाइफ जो कह लीजिए, तो रोजाना प्रयोग होने वाले शब्दों के ऊपर, तो ये भी होने वाली है फुल ऑन प्रैक्टिस वाली शीट्स के साथ होने वाली है, ठीक है। तो डेफिनेटली इन तीनों में से आपकी, आपको तो तीनों बुक जरूरी है, लेकिन आपकी फेवरेट कौन सी होने वाली है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। आज की क्लास कैसी लगी बताइए, लाइक कर दीजिए क्लास को, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास क्लास है, और शेयर तो पक्का से कर दीजिए, अभी तुरंत करिए शेयर, क्योंकि क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन शब्दों के बिना अंग्रेजी नहीं बोल सकते हैं, है ना। इतने दिनों में तो आपको पता चल ही गया होगा कि इन शब्दों के बिना अंग्रेजी नहीं बोल सकते, राइट। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे फ्री spoken english कोर्स में, जिसका नाम है अंग्रेजी बोले, साढ़े छह घंटे में अंग्रेजी बोले, जी हाँ, ये एक और हमारे चैनल पे already available free spoken English course है। ये साढ़े छह घंटे की इसकी ड्यूरेशन है, सिक्सटी प्लस वीडियो लेक्चर्स इसमें आपको मिल जाते हैं, फ्री है बिल्कुल। इसके ऊपर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिलती है। तो करना क्या है, इस नंबर पर करना है आपको व्हाट्सएप और मंगवा लेनी है ये कोर्स, पूरी की पूरी फुल ऑन पैकेज वाली है। ऐसा नहीं है कि फ्री है तो कुछ उसमें घटा दिया है, बिल्कुल नहीं, फुल ऑन पैकेज वाली ये कोर्स है। इसको देख करके बहुत सारे लोगों ने अंग्रेजी सीखी है, आप भी सीख सकते हैं। व्हाट्सएप करिए, इस कोर्स को अपने मोबाइल पर मंगवा लीजिए।
ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता। अगर ये वीडियो देख रहे हैं आप, ये क्लास आप देख रहे हैं, चैनल पर भले ही पहली बार क्यों ना आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और ये वाली कोर्स अपने फ़ोन पर मंगवानी मत भूलिएगा। और इसके साथ ही बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। तो कैसे साढ़े छः घंटे वाली कोर्स चाहिए और ई बुक चाहिए, लिख करके व्हाट्सएप पर भेज दीजिए। हमारी टीम द्वारा जैसे ही आपकी मैसेज रिसीव हो जाती है, जल्दी ही आपको ये दोनों ही चीज़ें भेज दी जाएंगी। क्लियर? इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी कर लीजिए इस बात की कि भाई कितने दिनों की कोर्स है, जो भी आपकी क्यूरोसिटी है कोर्स को लेकर के, कितने दिनों का है, क्या मिलेगा, नोट्स कैसे मिलेंगे, क्लास कैसे आएगा, होमवर्क कैसे मिलेगा, डाउट कैसे क्लियर होगा, ये सारी जितनी भी आपकी क्यूरोसिटी है, जितनी भी आपकी इंक्वायरीज है, ये सारी आपको व्हाट्सएप पे बता दी जाएंगी। साथ ही साथ ये पूछना मत भूलिएगा कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। हमारे पास क्लासेस बैचेस में ही होती हैं। मेक श्योर क्यों बैचेस में कराते हैं, नहीं तो भाई बैचेस में नहीं कराएंगे तो बच्चों पे पर्सनल मेंटरिंग नहीं कर पाएंगे, यानी कि हर एक बच्चे को सही तरीके से गाइड नहीं कर पाएंगे। इसी वजह से बैचेस में ही क्लासेस होती हैं। पता कर लीजिएगा कि अगली बैच कब शुरू हो रही है। इसके साथ ही ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स, यानी कि इंग्लिश ग्रामर की बेसिक वाली कोर्स। बेसिक आनी ग्रामर की बेहद ज़रूरी है, तभी एडवांस समझ में आता है, एडवांस समझ आएगा तभी क्वेश्चंस बनेंगे, है ना। तो बेसिक वाले कोर्स करा जा कराई जाती है इसमें, साथ ही साथ बेसिक वाले क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कराए जाते हैं ताकि आप यूज टू हो जाएं बेसिक कॉन्सेप्ट्स जितने भी है उससे, क्योंकि फंसता आदमी बेसिक में ही है। जी हाँ, नहीं बेसिक समझ आएगा तो एडवांस कुछ नहीं समझ आएगा, एडवांस नहीं समझ आएगा क्वेश्चंस नहीं बनने वाले हैं, फिर लगेगा पता नहीं नई दुनिया में आ गए हैं, क्वेश्चंस देखकर के ऐसा महसूस होगा। तो आपको भी अगर ऐसा महसूस नहीं करना है तो बेसिक ग्रामर के कोर्स कर लेना बेहद ज़रूरी है। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। अब भाई जिनके घर में बच्चे हैं उनके लिए बता दूं, उनको पता होगा कि बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अभी आसान है क्योंकि हमारे पास है साइकोलॉजिकली डिजाइंड एक कोर्स जो कि छोटे बच्चों के लिए है, एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइंड है, पूरी रिसर्च के बाद डिजाइन किया गया है, जिसमें बच्चे सीख जाते हैं बड़े ही आराम से ग्रामर। छोटे बच्चों के लिए है, है ना, जिनको खेल खेल में ग्रामर सिखाया जाता है ताकि उन्हें ग्रामर को समझने में, उनको अप्लाई करने में दिक्कत ना हो। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए अगली बैच कब शुरू होने वाली है। ये है basic English grammar and writing for school, यानी कि आप किसी भी स्कूल में पढ़ते हो, आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, अंग्रेजी के पेपर में ग्रामर और राइटिंग सेक्शन से आपकी मुलाकात जरूर होती होगी। और आपको भी अगर लगती है कि पता नहीं बड़ा ही रॉकेट साइंस वाला चीज़ है इसमें स्कोर करना, तो मैं बता दूं बिल्कुल नहीं है। ग्रामर और राइटिंग इस कोर्स को करने के बाद आपको महसूस होगा कि क्यों इतने दिनों से आपको नंबर नहीं आ रहे थे। इस कोर्स को करने के बाद राइटिंग सेक्शन में बत, मैं बता दूं सबसे ज़्यादा बच्चे राइटिंग सेक्शन में सेक्शन में फंसते हैं। राइटिंग सेक्शन इसमें आपको चाहे एसे राइटिंग हो, डिबेट राइटिंग हो, लेटर राइटिंग हो, एप्लीकेशन राइटिंग हो, नोटिस राइटिंग हो, रिपोर्ट राइटिंग हो, पोस्टर मेकिंग हो, एडवर्टीजमेंट राइटिंग हो एंड what not, कितनी चीज़ों के नाम लूँ और कितने सारे टॉपिक्स हैं इन चीज़ों के ऊपर।
अगर आपको भी लगता है कि भाई डर, बड़ी डर वाली चीज़ें हैं तो ये कोर्स करके देखिए, आपका डर बिल्कुल खत्म हो जाएगा और आप स्कोर करेंगे फुल में फुल। जी हाँ, राइटिंग सेक्शन में भी फुल में फुल स्कोर किए जा सकते हैं, हमारे स्टूडेंट्स करते हैं। तो डेफिनेटली इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और अगर आप वाकई किसी ऐसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है और अगर आप सीरियस एस्पिरेंट हैं तो प्रीमियम कॉम्पिटेटिव इंग्लिश कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। कोर्स क्या है भाई? इसमें कराई जाती है आपकी अंग्रेजी की फुल ऑन सिलेबस कंप्लीट, चाहे वो आरसी हो यानी कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, बेसिक वाली एडवांस वाली दोनों, ग्रामर बेसिक एडवांस दोनों, vocabulary यानी कि वर्ड्स बेसिक एडवांस दोनों, साथ ही साथ क्वेश्चंस जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं प्रैक्टिस करने में, बेसिक एडवांस दोनों, ये सारी चीज़ें इसमें आपको कराई जाती हैं। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता करिए इसकी अगली बैच कब शुरू होने वाली है। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर मिल जाएगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with me.